तो आज Indian bike driving 3d में हमारे सिटी में होने वाला है king kong और ICE GOD की बहुत ही खतरनाक फाइट। दरअसल ये बात है उस समय की जब हमारे सिटी के एक तांत्रिक ने king kong को समुद्र में कैद कर दिया था और कहा था कि जब तक समुद्र के पूरा पानी खत्म नहीं हो जाता तब तक तुम इससे आजाद नहीं हो पाओगे। फिर यहाँ तक तो कोई टेंशन की बात नहीं थी, बल्कि टेंशन की बात तो तब शुरू होती है जब Indian bike driving 3d में तीन चार सालों से बारिश ही नहीं होती और इतने सालों तक बारिश न होने की वजह से समुद्र के भी पानी धीरे धीरे सूखने लगते हैं और आज के दिन ही पूरा पानी सूखने से पहले ही king kong वहाँ से आजाद हो चुका है। ये तो मेरे को भी पता नहीं है कि पूरे पानी खत्म होने से पहले ही कैसे आजाद हो गया, बट इतना जरूर बता सकता हूँ यार कि आजाद होने के बाद सबसे पहले हमारे सिटी पे अटैक करेगा, क्योंकि यार हमारे सिटी के ही तांत्रिक ने इसको कैद करके रखा था। बट अफसोस कि वो तांत्रिक एक साल पहले ही गुजर गए। तो इस king kong को मारने के लिए मेरे को पुलिस वालों की सहायता लेनी पड़ेगी। तो चलो यार अपने बाइक को लेकर के चलते हैं पुलिस स्टेशन में। और ये लो यार हम पुलिस स्टेशन के बाहर आ भी गए। तो चलो यार इसके अंदर चल के इन लोगों को सारी बात बताते हैं। और ये क्या यार इन लोगों को तो पहले से ही सारी बात पता थी, इसलिए इन लोगों ने ICE GOD इतना पावरफुल एक सूट बना रखा है जिससे कि यार king kong को आसानी से मारा जा सकता है। बट इस सूट को किसी ने भी पहन कर ट्राई नहीं किया है, इसलिए मेरे को तीन से टेस्ट कंप्लीट करने होंगे इस सूट को पहनने के लिए। और ये क्या भाई मेरे पास पहला टेस्ट भी आ चुका है। तो देखते हैं इसमें ब्लैक का है घर दिखा रहा है और क्या लिखा है भाई, ओनली पिस्टल से स्पाइडर को मारो। लेकिन यार फोटो में एक भी स्पाइडर दिख नहीं रहा है, शायद से यार घर के अंदर होगा स्पाइडर। तो चलो यार फटाफट चलते हैं ब्लैक की तरफ। और ये पहला टेस्ट तो काफी आसान लग रहा है क्योंकि यार स्पाइडर को ही तो मारना है, बट यार कहीं उस घर में बहुत सारे स्पाइडर्स ना हो यार, कोई ना देखा जाएगा। तो कुछ ही देरों के बाद हम आ जाते हैं विलेज एरिया में और यहाँ पर मेरे को ढूंढना है वो घर जिस घर के अंदर शायद से स्पाइडर होना चाहिए। और वो घर शायद से ऐसे ही रास्ते के किनारे किनारे जा रहा था, शायद से आगे वाला घर होगा क्या भाई। तो चलो चलकर देखते हैं। एक मिनट यार, वो घर शायद से यही वाला है यार, उसका कलर ऐसा ही था एंड रोड के किनारे किनारे भी ऐसे ही था। तो थोड़ा आगे से चलकर देखते हैं और ये देखो यार ये घर तो मैं कंफर्म हो चुका हूँ कि ये घर वही वाला है। तो यार बाहर में तो कुछ ऐसा दिख नहीं रहा है, शायद से अंदर जाकर देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर बाइक को लगा दिए उतर जाते हैं, बट ये क्या भाई मैं तो ऐसे जा ही नहीं पा रहा हूँ। रुको यार केवल एक बार और ट्राई करके देखता हूँ। तो मैंने एग्जिट कर दिया एंड ये क्या हो गया यार, मैं इस पर बैठ गया भाई। ये क्या, ओए बाइक आगे जाने लगा, मैं यहाँ पर ऐसे बैठा हूँ जैसे मैं कि मैं बाइक पर बैठा हूँ यार, बाइक की तरह मैं यहाँ से वहाँ तक आ गया भाई, लेकिन मैं बाइक के आर पार चला जा रहा हूँ। और कुछ भी बोलो यार, ऐसे बनने के बाद काफी ज्यादा मजा भी आ रहा है। बट ये क्या भाई हेलमेट पहन लिया, ओ भाई साहब कितना यूनिक सीन है भाई, मजा आ गया यार। ऐसा लग रहा है कि यार मैं सच में बाइक पे ही बैठा हूँ, लेकिन यार यहाँ पर कुछ गड़बड़। भाई हेलमेट खोलने लगा, ओए ऐसा क्यों कर रहा है भाई ये, भाई एक और पहन लिया भाई, इसको हेलमेट का कलर खराब लग रहा था क्या वो। कुछ भी बोलो यार ये ग्लिच काफी शानदार है, एक हेलमेट खोल रहा है तो एक हेलमेट पहन रहा है, शायद से यार वो एक ही बार क्या हो। बट ये देखो फिर से गिरा है, शायद से फिर से पहनने वाला है। ओ भाई साहब ये कितना शानदार ग्लिच है यार, ये खोल रहा है तो एक पहन रहा है, भाई साहब मानना पड़ेगा इसको। और दूसरा चीज की यार ये इस तरह से बैठा हुआ है, देखने में भी काफी ज्यादा कूल लग रहा है यार। अरे यार मैं इधर में टाइम पास कर रहा हूँ, उधर में king kong भी आ जाएगा यार सिटी को तबाह करने के लिए, इसलिए मैं आ जाता हूँ यहाँ पे और यार गिर भी गया।
बट
बट कोई नहीं यार, मेरे को इसके अंदर जाने के लिए किसी का गाड़ी लूटना पड़ेगा क्योंकि बाइक से तो मैं इसके अंदर जा नहीं पाऊँगा।
तो
चलो यार रोड की तरफ़, और वो देखो मेरे को ये गाड़ी दिख भी गया। तो चलो यार फटाफट इसको रोकाते हैं, ऐसे तो ये लोग रोकने वाले हैं नहीं। चल भाई अब गाड़ी रोक भी दे। अरे यार रोक दे यार, क्या कर रहा है, ऐसे तो रुकेगा नहीं, सामने ही लगा लेता हूँ और इसके गाड़ी को लेकर के यहाँ पर अच्छे सेट कर लेता हूँ।
है।
एंड गाइस शायद से मैं अब इसके अंदर चला जाऊँगा।
एन
तो मैंने एग्जिट भी कर दिया एंड देखते हैं इसके अंदर तो आ चुका हूँ। बट ये क्या भाई बाहर में है क्या ये, या फिर अंदर में ये, लेकिन ये मेरे पास आ नहीं पा रहा है।
ये
और यहाँ पर और भी स्पाइडर्स है क्या?
है।
नहीं यार मेरे को तो लग रहा है केवल एक ही है। तो चलो यार फटाफट गन निकालते हैं और धड़ाधड़ इस पर फायर करते हैं। अबे यार जल्दी लग भी नहीं रहा है, शायद से यार ये बाहर है इसलिए नहीं लग रहा है क्या?
हैं। क्या?
नहीं यार ये तो मर भी गया। एंड शायद से यार और मकड़ी नहीं नहीं यार, अगर होंगे तब तो मैं गया, बट अब तो यहाँ पर है नहीं। तो चलो यार फटाफट चलते हैं बाहर। तो बाहर जाने के लिए भी मैं गाड़ी को यूज़ करने वाला हूँ, तो मैं बाहर भी आ जाता हूँ।
तो
एंड अब उतर कर देखने वाले हैं कि अगला टेस्ट क्या है। अगर अगला टेस्ट भी इतना ही आसान हुआ तब तो मज़ा ही आ जाएगा। बट निकाल करके देखते हैं कि कैसा है। ये क्या है भाई, चलती हुई ट्रेन के ऊपर कुछ देर तक बैलेंस करो।
चल।
ओ अच्छा, ये भी कोई हार्ड काम नहीं है, बल्कि इसके लिए बाइक की ज़रूरत पड़ने वाली है, जो कि यार मैंने बाइक को वहीं पे छोड़ दिया। तो चलो यार फटाफट चलते हैं उसके पास। कुछ ज़्यादा ही दूर नहीं है क्या, बट कोई ना हमारे थे।
कुछ
बट ये क्या भाई ठोकने वाला था? अरे यार ये क्या था भाई, ड्रिफ्ट। अरे यार मैंने आज तक ऐसे गाड़ी से ड्रिफ्ट नहीं मारा है यार। और ये एनपीसी यार मेरे बाइक को बचाने के लिए इतना खतरनाक ड्रिफ्ट मारा, भाई साहब मानना पड़ेगा इन लोगों को यार।
और भाई
पर इन लोगों को बाद में मानेंगे, अभी आ जाते हैं हम ट्रेन के काफी करीब।
एन
यार मेरे को चढ़ना है इसके ऊपर, वो भी अपने बाइक को लेकर के, एंड चलती हुई ट्रेन पर बैलेंस बनाना है। तो यार इसके ऊपर जाने के लिए कोई तो रास्ता होगा ना। चलो शायद से बाहर में होगा, लेकिन यार इधर तो कुछ भी नहीं दिख रहा। वो ये क्या है भाई, रैम। भाई यार ये तो हमारे लिए काफी अच्छा हुआ यार। तो चलो फटाफट इसके ऊपर चलते हैं इस टनल के ऊपर। एंड गाइस यार हम इसके ऊपर भी आ चुके हैं। अब ट्रेन चलेगा तो यार हम ट्रेन के ऊपर अपने बाइक को कुदा देंगे एंड साथ ही बैलेंस करेंगे इसके ऊपर। लेकिन यार ये टनल भी काफी लंबा है, वहां से यहाँ आने में काफी ज्यादा टाइम भी लग गया। तो अब वेट करते हैं केवल ट्रेन को चलने का। ये क्या भाई, ज्यादा वेट भी नहीं करना पड़ा, नीचे का ट्रेन तो चलने लगा। तो देखते हैं भाई, हाँ अब मेरे को इसके ऊपर कुदाना पड़ेगा। और ये क्या भाई, भाई यार उतरते उतरते गिर ना जाऊं यार। और ये देखो यार काफी अच्छा हो रहा है। ब्रेक पकड़ लूं क्या? ब्रेक नहीं यार, ब्रेक पकड़ने के बाद मैं पीछे आ रहा हूँ।
हूँ।
मतलब कि यार मेरे को ट्रेन के ऊपर रहने के बाद भी एक्सीलेटर ही पकड़ना है। चलो कोई नहीं यार, हमने इतना बैलेंस कर लिया एंड इस टनल के बाहर जाने के बाद हम नीचे उतर जाएंगे। तो चलो यार बाहर तो हम आ चुके हैं एंड देखते हैं पीछे की टनल कैसा दिख रहा है यार। भाई यार पीछे देखने के चक्कर में मैं कहीं ट्रेन के नीचे ना जाऊं, नहीं तो यार कुछ उम्र बनना फिक्स है। बट कोई ना यार, अब मेरे को नीचे आना ही चाहिए, क्योंकि यार ये मिशन तो मेरे को लगता है कि कंप्लीट हो ही चुका होगा। तो चलो यार नेक्स्ट टेस्ट देखते हैं कि वो नेक्स्ट टेस्ट क्या है। फटाफट फोन निकाल करके गैलरी ओपन करते हैं। और ये क्या है भाई, माउंटेन ड्यू डर की बस बस यार ये हमारे साथ हो क्या रहा है भाई, हमारे साथ मज़ाक चल रहा है क्या? बट यार ये है कहाँ पर? शायद से यार कंस्ट्रक्शन एरिया वाला जो लंबा है टावर जैसा है ना यार, शायद से वहीं पर है। बट कोई नहीं यार, मजाक भी चल रहा हो तो ये टेस्ट है तो टेस्ट तो कंप्लीट करना ही पड़ेगा ना। तो हम कुछ ही देरों के बाद आ जाते हैं कंस्ट्रक्शन एरिया के अंदर एंड दिखाते हैं कि वो टावर, हाँ देख सकते हो यार जो सामने टावर है ना उसी के ऊपर है माउंटेन ड्यू। शायद इसलिए तो नहीं दिया है कि उस टावर के ऊपर जाने के बाद उतरने का हिम्मत ना पड़े, इसलिए माउंटेन ड्यू पी करके उतर जाओ। बट यार एक प्रॉब्लम हो गई कि मैं उसके ऊपर जाऊंगा कैसे यार, और साथ ही इतना रोशनी आ रहा है कि नीचे से तो माउंटेन ड्यू दिख नहीं रहा है यार। और कोई ना ऊपर पहुंचने के बाद सब दिखेगा, लेकिन जाऊं कैसे? ये क्या भाई मेरे फोन पर क्या मैसेज आया? चलो गैलरी ओपन करके देखते हैं। रैंप यूज कर सकते हो भाई साहब, कैसे रैंप यूज करूंगा यार, कैसे आप ही लोग बताओ यार। देख सकते हो कितना ऊंचा है, आप लोगों के कहने पर यार एक रैंप को मंगा करके हम देख ही लेते हैं। यहाँ से हम उसके ऊपर कैसे जाएंगे भाई? Next to impossible brother, next to impossible. अगर वहां तक अगर उछल भी जाए तब भी लैंडिंग नहीं हो पाएगा, देख सकते हो यार। एक काम करते हैं, सामने वाले बिल्डिंग के ऊपर एक रैंप को ऐसा सेट करते हैं एंड साथ ही हम इसके ऊपर से बाइक उछालेंगे तो चले जाएंगे क्या। चलो सेट भी कर लिया एंड बाइक को भी यहाँ पर ला लिए, तो यहाँ से फुल स्पीड हम अपने हिसाब से दौड़ाते हैं और ये देखो यार हो गया पोपट हमारे साथ। तो गाइस यार अब हम एक ही चीज से इसके ऊपर जा सकते हैं, वो है ब्रह्मास्त्र जेट पैक। तो उसको लेने के लिए मेरे को इधर से जाना पड़ेगा एंड आराम आराम से जाना पड़ेगा, नहीं तो शुरुआत में ही गिर जाएंगे तो यार उसके पास तो पहुंच ही नहीं पाएंगे। बट ऐसा होने वाला है नहीं, क्योंकि यार मैं जेट पैक लेने के लिए बहुत बार यहाँ पर आ चुका हूँ, तो मेरा एक्सपीरियंस हो चुका है। अब इस बार भी हमारा परफेक्ट लैंडिंग हो चुका है, तो अब मेरे को जाना है अगले बिल्डिंग के ऊपर और वहां पर जाने के बाद मेरे को मिलने वाला है मेरा प्यारा सा जेट पैक। तो फटाक से सेफ लैंडिंग करा लेते हैं एंड मिल चुका है मेरे को जेट पैक। तो चलो यार इसको लेकर के हम पहुंच जाते हैं कंस्ट्रक्शन एरिया के पास। तो सीधा चलेंगे इस वाले टावर के ऊपर एंड फिर ले लेंगे माउंटेन ड्यू को, और फिर आप लोग समझ रहे हो डर की क्या होने वाली है। तो हम यहाँ पर उतर चुके हैं एंड यहाँ पर दिख चुका है मेरे को माउंटेन ड्यू। तो चलो यार फटाफट हम इसको ले लेते हैं एंड पी लेने के बाद मैं अपने जेट पैक को लेकर के सीधा जाने लगता हूँ। कहाँ पे? उससे पहले मैं डरता नहीं हूँ क्योंकि माउंटेन ड्यू पिया हूँ, मजाक कर रहा हूँ यार। तो फटाफट पुलिस स्टेशन के अंदर आने के बाद चल देता हूँ हम सीधा आइस गॉड बनने के लिए, मतलब कि आइस गॉड का सूट पहनने के लिए। बट इधर king kong काफी तेजी से बढ़ रहा है हमारे सिटी के तरफ और बहुत ही भयानक युद्ध होने वाला है। Let's see. तो लोग इधर फाइनली मैं जीत चुका हूँ, king kong को मार करके अपने सिटी को भी बचा लिया। तो आप लोगों को कैसा लगा वीडियो कमेंट में बता दीजिएगा एंड हाँ thanks for watching my video.